नमस्कार, RK dangi चैनल में आपका स्वागत है। बहुत ही बड़ी Breaking News लेके आए हैं हम इस वीडियो में। आज ही का ये 3 मार्च का लेटर है। इस लेटर में डीजीटी ने या एनसीवीटी ने बहुत बड़ी खुशखबरी है। जो बच्चे कुछ नंबर से रह गए थे, 2 3 4 नंबर जिनके कम थे ट्रेड थ्योरी, वर्कशॉप कैलकुलेशन या ईडी में, तो उनको बहुत बड़ा रिलैक्सेशन है, वो पास कर दिया जाएगा। किन बच्चों को पास किया जाएगा? तो जो लोग टेंशन में थे कि उनके किसी के 3 नंबर कम थे, किसी के 2 नंबर कम थे, जो अभी रिजल्ट आया है उसमें, तो आप बिल्कुल भी परेशान ना हो। इस वीडियो को पूरा देखें स्टार्टिंग से एंड तक, एक एक चीज़ हम बताएंगे। सबसे पहले हम ये Breaking News आप तक लेके आए हैं इस वीडियो में। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये लेटर है 3 मार्च का। सब्जेक्ट आप देखिएगा, वन टाइम रिलैक्सेशन। अब ये रिलैक्सेशन का मतलब ये नहीं है कि आपको एक बार और एग्जाम दिया जाएगा। ये रिलैक्सेशन अलग टाइप का है। इसमें आप कुछ नंबर एक जो उन्होंने फिक्स कर दिए, अगर आप उतने कम नंबर आपके आए हैं किसी भी सब्जेक्ट में तो आपको पास कर दिया जाएगा। कितने से कितने नंबर तक ये क्राइटेरिया उनने रखा है ये आप अच्छे से समझ लीजिए, और इसमें कौन से बैच के बच्चे रहेंगे वो आप अच्छे से समझ लीजिए। देखिएगा इसमें जिन 19-21 वाले बच्चे हैं, जिनका बैच कौन सा था, 2019 से 21 सेकेंड ईयर बच्चे, ठीक है। और 1 ईयर ट्रेड जिनका एडमिशन कब था, 2020-21, मतलब जैसे कि कोपा और वेल्डर ट्रेड के बच्चे हैं। अब आप समझ लीजिए, पूरा ये गणित समझिए आप। अगर आपके नंबर कितने से कितने के बीच में आए हैं, 24 से लेके 32 तक अगर आपके नंबर हैं, किस चीज़ में है, ट्रेड थ्योरी में। अगर आपके ट्रेड थ्योरी में, मतलब आपके अगर थ्योरी में नंबर आपके कितने नंबर आए, 24 से लेके 32 तक, तो आपको पास कर दिया जाएगा, मतलब आपको 33 नंबर दे दिए जाएंगे। अब ये समझिएगा, अगर आपके 23 हैं तो नहीं, क्या है आपके कम से कम अगर 24 नंबर हैं, 24 से 32 के बीच में अगर आपके नंबर हैं ट्रेड थ्योरी में, तो आपको पास कर दिया जाएगा। मतलब आपको कितने नंबर शो हो जाएंगे, 33 मार्क्स आपके शो हो जाएंगे। अब आ जाते हैं हम दूसरे, अब ये वाला जो कंसेप्ट है ये वाला और अच्छे से समझ लीजिए। ये वर्कशॉप कैलकुलेशन की बात हो रही है यहाँ पर, सॉरी दोस्तों ईडी की बात यहाँ पर नहीं हो रही है। ट्रेनीज हू सिक्योर, कितने नंबर अगर आपके आए हैं, 12 से लेके 16 तक नंबर आए हैं, किसमें, वर्कशॉप कैलकुलेशन में। किसमें आए हैं आपके, वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस में। मतलब मैथ में अगर आपके नंबर कितने से कितने तक हैं, 12 से 16 के बीच में अगर नंबर हैं तो आपको 7 नंबर से पास कर दिया जाएगा।
ये लेटर जारी हुआ है, ये बहुत जल्द आपको अपने रिजल्ट में ये अपडेट देखने को मिलेगा। तो अभी आप इंतज़ार करें, दो तीन दिन में पोर्टल पर अपडेट हो जाएगा। फिर आप ट्रेनी प्रोफाइल से जाके अपनी मार्कशीट चेक करेंगे। कहाँ से चेक करेंगे? ट्रेनी प्रोफाइल से जाकर, तो आपको अपना नया अपडेटेड रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। तो बहुत सारे बच्चे परेशान थे, प्रॉब्लम में थे, तो उन बच्चों को अब परेशान नहीं होना है। बस यहाँ पर दो चीज़ की बात की है उन्होंने, ट्रेड थ्योरी, मैंने हो सकता है ईडी बोल दिया, ट्रेड थ्योरी और वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस। मतलब अगर इनमें आपके नंबर पासिंग से कम मार्क्स हैं, मतलब आपके नौ नंबर कम है थ्योरी में पास होने से, मतलब तैंतीस से चौबीस से बत्तीस के बीच में और सोलह से बारह से सोलह के बीच में अगर आपके वर्कशॉप साइंस एंड कैलकुलेशन में, या फिर दोस्तों एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में भी, सॉरी ये मेरा भूल गया था, मैं भूल गया था, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में भी पासिंग मार्क्स सत्रह है, वर्कशॉप में भी पासिंग मार्क्स सत्रह है। अगर आपके बारह से ज़्यादा, बारह और सोलह के बीच में है तो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में भी आपको पास कर दिया जाएगा। ट्रेड थ्योरी, ठीक है, क्या हो गया, एक trade theory, workshop science and calculation और एक एम्प्लॉयबिलिटी स्किल। ये बहुत बड़ा डिसीजन लिया है डीसी डीजीटी ने बच्चों के लिए। हम डीजीटी का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करेंगे कि ये जो डिसीजन लेके हमारे बच्चे जो अभी परेशान थे कि उनको फिर से एग्ज़ाम देना होगा एक दो नंबर के लिए। अब ये आप अच्छे से समझ लें कि जिनका रिजल्ट इससे कम है तो उनको एग्ज़ाम देना ही होगा। तो जिनके बच्चों के नंबर इनके रेंज में थे जो हमने बताए हैं, वो ज़रूर तैयार हो जाएं, वो पास हो जाएंगे और अननेसेसरी ग्रीवियंस भी रेज ना करें। और दोस्तों इस वीडियो को आपको अभी के अभी जहां जहां पर भी आप एक्टिव हैं, आप अपने व्हाट्सअप स्टेटस पर, फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, जहां जहां हैं, आप इस वीडियो को आप ज़रूर लोगों तक पहुंचाएं, अपने साथियों तक पहुंचाएं, जिससे कि उनको ये बहुत बड़ी खुशखबरी, गुड न्यूज़ उन तक पहुंच सके। और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद।